मैं हूं संतोष देवी प्रियंका नोलिज बैंक में आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारे बच्चों मेरे भाई बैनों आप सबको धेल साड़ा प्यार और मेरा प्यार भरा नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों मेरे बैनों कैसे हो आप आसा करती हूं आप सब ठीक होंगे आम का भरकू सिजन चल रहा है तो आचार भी पढ़ लए हैं यह तेल के अचार का आम हैं इसको हम काट लेते हैं आम के डाकले को थोड़ा गहरा काटना है देखे इस परहा से इससे आम में चीप नहीं रहेगा हम डाई किलो आम का अचार बना रहे हैं हम सोरोते से आम को जाली सहीत काट लेते हैं और इसकी बिजिली को अलग कर देते हैं देखे आम की बिजिली को अलग कर दिया है अब आम को एक साप सूती कपड़े पर 5-6 घंटे के लिए धूप में डाल देते हैं आप बिना धूप दिकाये भी आम का अचार डाल सकते हैं अब सूखे मसालों को भून कर कूट लेते हैं अब इन्हें हलका सा भून लेते हैं इनकी नमी भी निकल जाएगी और अचार का टैस्ट भी बढ़ जाएगा मसाले हलके से भून गए हैं अब इन्हें इमान जिस्ते की साहता से कूट लेते हैं मसाला हमने दर्दरा कूट लिया है यह देखिए आम भी हलका सा ड्राई हो गया है और इनका पानी अच्छे से सूग गया है सबसे पहले हम इसमें तेल डालेंगे यह आधा किलो सूत सौट सो का तेल है इसे हमने गरम करके ठंदा कर लिया है अभी हम तीन चार अमचे तेल मिलाएंगे अब नमक मिलाएंगे नमक थोड़ा जादे पड़ता है अचार में पहले हम नमक और तेल को गेर के मिला लेते हैं अब पूटे मसाले डालेते हैं अब हल्दे डाल लेते हैं यह 100 ग्राम हल्दी है अब पूटी लाल मिल्चे डाल लेते हैं यह भी 100 ग्राम है मेट्रिक अपने हिसाब से कम जादा कर सकते हैं दो चमच काला जीरी यह थोड़ा सिर्का है यह प्रिज्विल्टी का काम करेगा अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं थोड़ी हल्दी कम दिखाई दे रही है हल्दी ओर डाल देते हैं अब थोड़ा तेल ओर डाल देते हैं अब रही हैं अब प्रोड़ा देते हैं यह थोड़ा प्रोड़ा अब थोड़ा मसालो की मातरा आप अपनी इच्छा के नुसार कम बढ़ती कर सकते हैं किसी को अचार तीखा पसंद होता है किसी को कम तीखा पसंद होता है नेकिन अचार तीखा ही होता है अब एक कांच के जार में थोड़ा तेल डाल देते हैं अब अचार को इसमें हम भर कर रख देते हैं मेरे प्यारे बच्चों मेरे बैबेनों आप साब इसी तरह से याम का अचार डालना और अपना अनुभा प्रियांका नोलिज बैंक पर जरूर सेर करना मेरे प्यारे बच्चों मेरे बाइबेनों हमारे चैनल के सदस्य जरूर बनना हमारे वीडियो को लाइक करना, कमण करना, सेर करना अगले वीडियो में फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ खुश रहो आनंदीत रहो बाई बाई